आपको वो हैशटैग मैं बताऊंगा, वही हैशटैग लगाइएगा और आपकी रील 100% वायरल होगी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। मैं शमसुल आरफीन, आप देख रहे हैं चैनल Knowledge Bin College. दोस्तों यहाँ पर बात करने वाले हैं कि जब आप इंस्टाग्राम पे कोई रील बनाते हैं और रील बनाने के बाद मीन्स काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है रील बनाने में, कोई वीडियो आप शूट करते हैं, चाहे वो एक मिनट का हो चाहे तीन मिनट का हो या कोई भी वीडियो हो, जब आप बनाते हैं तो आप उसको जब शेयर करते हैं इंस्टाग्राम पे तो आप चाहते हैं उस पर ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएँ, लेकिन होता कई बार यह है कि हमें व्यूज़ बहुत सारे नहीं मिलते हैं। उसके लिए हमें क्या करना होता है कि या तो हम कुछ ऐसा सिस्टम समझ लें या इंस्टाग्राम से कुछ ऐसी हमें जानकारी मिल जाए कि हम ऐसा कुछ करें तो हमारी वीडियो या हमारी रील वायरल हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ अभी तक हमें जानकारी मिल नहीं पाई है। तो हम क्या करते हैं, ज़्यादातर हम लोग इंस्टाग्राम पे कुछ हैशटैग लगा देते हैं और उस हैशटैग से हम चाहते हैं कि हमें बहुत सारे व्यूज़ मिल जाएँ। लेकिन इसका उल्टा होता है कि जब हम हैशटैग लगाते हैं तो इंस्टाग्राम तब भी हमें अच्छे व्यूज़ नहीं देता है और पर्टिकुलर एक मीन्स मान के चलिए कि एक बेंचमार्क पे आकर के कि 200, 100, 200 पे आकर के हमारी रील फिर भी रुक जाती है। तो अगर हम ये चाहते हैं कि जब भी हम इंस्टाग्राम पे कोई रील बनाएं तो हमारी रील वायरल हो और ज़रूर वायरल हो, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा कि हम इंस्टाग्राम पे कुछ हैशटैग लगाएंगे, लेकिन हम वही हैशटैग लगाएंगे जिनकी हमें ज़रूरत है। हम अपनी मर्जी से कोई भी हैशटैग नहीं लगा देंगे। दूसरी बात यह है कि कुछ लोग ये भी कहते हैं कि अगर आप इंस्टाग्राम पे हैशटैग ना लगाओ फिर भी रील वायरल हो जाती है, बहुत लोग नहीं भी लगाते हैं तब भी रील वायरल होती है। हाँ, ये एक्सपेरिमेंट भी है, ये टेस्ट भी हो चुका है कि अगर इंस्टाग्राम पे कोई हैशटैग ना लगाया जाए तब भी रील वायरल हो जाती है। तो उसके पीछे उसके पीछे की जो लॉजिक है वो क्या होती है कि उनका कंटेंट बहुत ही ज़बरदस्त होता है या उनकी रीच पहले से ही बहुत ज़्यादा है। तो एक तो ये वजह हो गई। दूसरी चीज़, अभी नए क्रिएटर हैं, नए लोग हैं और उन लोगों के लिए अगर ये प्रॉब्लम आती है तो वो लोग क्या चाहते हैं कि शुरुआत से ही उन्हें कोई ऐसी ट्रिक मिल जाए या ऐसी चीज़ मिल जाए जिससे उनकी भी रील उस रीच में आ जाए या उतनी ही वायरल हो। तो लोग उसके लिए क्या करते हैं, मीन्स सीधे टैग पे फोकस करते हैं कि हमें ऐसे टैग्स मिल जाएं और उन टैग्स का यूज़ करके हम अपनी रील को वायरल करा लें। तो टैग ऑब्वियसली टैग तो मिल ही जाएंगे आपको। अब बात यहाँ पे ये आ जाती है कि हम अगर हैशटैग लगाते हैं तो कितने हैशटैग लगा दें। ऐसा नहीं है कि कितने भी हैशटैग लगा दीजिए, मिल उठाकर आप पंद्रह बीस पचास उसमें हैशटैग भर दीजिए उठा करके, तो ऐसा बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि ये चीज़ इंस्टाग्राम को क्या लगती है, इसको बोलते हैं स्टफिंग, मीन टैग्स की स्टफिंग कर दिया आपने। जब आप स्टफिंग करते हैं तो इंस्टाग्राम को लगता है कि ये किसी ट्रिक को लगा करके हमसे व्यूज़ चाहता है या अपनी रील को वायरल करना चाहता है, तो इंस्टाग्राम इस चीज़ को पसंद नहीं करता है। तो आप स्टफिंग मत करिए, लेकिन आप टैग लगाइए, लेकिन उतने ही लगाइए जितना इंस्टाग्राम कहता है। अब बात यह आती है कि इंस्टाग्राम क्या कहता है और कितने हैशटैग लगाने के लिए बोलता है। तो वैसे तो कहा जाता है कि फाइव से एट के बीच आपको हैशटैग लगाने चाहिए, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आप सिक्स हैशटैग लगाओ, फाइव और एट के बीच में आ जाओ, आप सिक्स हैशटैग लगाओ या फाइव पे ही आकर के स्टिक कर जाओ, लेकिन वो हैशटैग आपके टॉप होने चाहिए। वो हैशटैग कहाँ मिलेंगे, आपको वो हैशटैग मैं बताऊंगा, वही हैशटैग लगाइएगा और आपकी रील 100% वायरल होगी। लेकिन सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आपका कंटेंट आपने जो बनाया और आपने कहीं से भी हैशटैग उठा लिया, कई बार क्या करते हैं लोग कि किसी भी ऐप पर चले जाते हैं या कोई भी वेबसाइट पे चले जाते हैं, उस वेबसाइट पे उनको फ्री में टैग मिल जाते हैं, वहाँ से सीधे वो टैग्स को कॉपी करते हैं और उन टैग्स को अपनी रील में प्लेस कर लेते हैं। और उसके बाद वहाँ पर चूँकि वो लिखा रहता है ना कि ये वाले हैशटैग बहुत अच्छे हैं, इन हैशटैग से आपको रिजल्ट मिलेगा, लेकिन एक्चुअली इसका उल्टा होता है, वो हैशटैग बिल्कुल काम नहीं करते हैं। तो मैं किसी वेबसाइट या किसी ऐप को गलत नहीं कह रहा हूँ, हो सकता है कि वो वेबसाइट बहुत दिनों से अपडेट ना हुई हो, हो सकता है वो ऐप बहुत दिनों से अपडेट ना हुई हो, क्योंकि अगर कोई हैशटैग वहाँ पे दिया हुआ है तो हो सकता है कभी वो ट्रेंडिंग रहा हो, किसी पर्टिकुलर काम के लिए, किसी पर्टिकुलर निच के लिए वो ट्रेंडिंग रहा हो, लेकिन आज की डेट में वो ट्रेंड ना कर रहा हो और आपने उन्हीं हैशटैग को उठाकर अपने वीडियो में लगाते हैं, अपनी रील पे लगाते हैं और आपकी रील से वो रिजल्ट आपको नहीं मिलता है। तो पहली चीज़ तो ये समझनी है कि जो आप हैशटैग लगा रहे हो वो हैशटैग आपकी निच के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अब निच आपको क्लियर कर देता हूँ, जैसे आप अगर फूड का वीडियो बनाते हैं तो आपका जो टैग होगा वो फूड से रिलेटेड होना चाहिए। अगर आपका वीडियो जिम का है, एक्सरसाइज का है, तो आपका जो टैग होगा वो एक्सरसाइज या जिम या कुछ इस तरीके का ही टैग होना चाहिए। वो टैग कौन से हैं, वो टॉप टैग मैं आपको दूंगा अभी, और वही टैग आप यूज़ करेंगे और उन टैग से आपकी रील वायरल होगी। आपको वो टैग पेमेंट करके मिलेगा नहीं, बिल्कुल फ्री में मिलेगा, लेकिन फ्री का प्रोसेस है। अब जिन टैग्स की मैं बात कर रहा हूँ वो वायरल टैग आपको कहाँ से मिलने वाले हैं, उसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपको सीधे अपने मोबाइल में आपको इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ अपने इंस्टाग्राम को। हाँ, ये मेरा इंस्टाग्राम ओपन हो गया। यहाँ पर इंस्टाग्राम ओपन होने के बाद नीचे सर्च बॉक्स में जाते हैं, यहाँ जो ऊपर लिखा हुआ है सर्च, यहीं पे चले जाते हैं। और जैसे आपको अगर देखना है कि आपके कौन से टैग ट्रेंडिंग है, जिन ट्रेंडिंग टैग्स को आपको लेना है, तो सबसे पहले आपको समझना है कि आपकी निच क्या है। निच अगर आपकी बाय the way gym है या एक्सरसाइज है या फूड है, तो चलिए हम फूड पे जाते हैं, F double O D food. तो जैसे ही हम फूड पे जाते हैं, देखिए फूड की बहुत सारे अकाउंट्स आ रहे हैं, लेकिन हम यहाँ पर लिखते हैं हैश फूड, हैश फूड लिखेंगे, हैश फूड, ठीक है। तो अभी फूड से रिलेटेड अब जो हमारे टॉप के टैग्स हैं वो यहाँ पर दिखने लगे हैं। यहाँ पर one two three four, four tags दिख रहे हैं जो कि पॉपुलर है। हमें और भी देखना है तो हम सी ऑल पोस्ट या सी ऑल रिजल्ट पे क्लिक कर देते हैं तो बहुत सारे हमें दिखने लगते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा पॉपुलर वाले ऊपर वाले हैं, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर फूड लिखा हुआ देख लीजिएगा four ninety one million, foodie two two nine million, जितना नीचे आते जाएंगे वो कम होता जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आपको कौन-कौन से टैग यहाँ से यूज़ करने। तो मतलब ये मैंने फूड का एक एग्जांपल दिया है। अगर आपका टेक्निकल वर्क है तो आप लिखेंगे हैश टेक्निकल, अगर आपका जिम का है या आपका एक्सरसाइज का है तो आप लिख देंगे हैश एक्सरसाइज। लेकिन ये टैग ऐसे ही नहीं काम करेंगे, इस टैग के बाद भी आपको क्या करना होगा, जो आपको ध्यान रखना है, कंटेंट is always king. इसीलिए कई बार ऐसा होता है कि हमारे वीडियोस जिसमें टैग नहीं भी लगा होता है वो वीडियो भी हमारी काफ़ी पॉपुलर हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि कंटेंट is king mean अगर कंटेंट बहुत अच्छा है आपका तो फिर उसे कोई रोक ही नहीं सकता, मीन उसे टैग नहीं आगे बढ़ाएगा, उसे पब्लिक, उसे व्यूअर, उसे आपकी ऑडियंस खुद ही आगे बढ़ाती चली जाएगी। तो इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। और दूसरी चीज़ जो मैंने टैग वाली बात बताई है, तो टैग जो लगाना है तो टैग आपको अपनी निच के अकॉर्डिंग लगाना है, कोई भी एक्स्ट्रा टैग नहीं लगाना है। मीन्स आपका वीडियो टेक्निकल है, हमने लगा दिया वहाँ पे हैश एक्सरसाइज, हैश फूड, तो अगर बाय the way top में है भी, वो मिलियन में उस पर व्यूज़ आते हैं ऐसे टैग पर, तो तब भी हमें नहीं लगाना है, क्योंकि अगर ऐसा किया हमने तो इंस्टाग्राम को लगता है कि ये गलत है और फिर ऐसे केस में हमारे वीडियो को वो फ्रीज भी कर सकता है।
और इस बात, इसके साथ आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि अगर आपके टैग सही हैं, आपका कंटेंट सही है, तो आपकी वीडियो, आपकी रील वायरल होकर रहेगी। क्योंकि अगर आपने सही से अपनी वीडियो के टैग लगाए हुए हैं तो आपकी रील वायरल होगी। और साथ साथ ध्यान रखना है कि कंटेंट is always king, मतलब ऐसा नहीं है कि आपने एक बार टैग लगा लिया तो आपने गारंटी मान ली कि मेरा वीडियो वायरल हो जाएगा, कैसा भी वीडियो होगा, ऐसा नहीं। अगर ऑडियंस को पसंद आएगा, होता क्या है टैग लगाने से कि आपका वीडियो इंप्रेशन ज़्यादा पाएगा, इंप्रेशन ज़्यादा पाएगा तो ऑब्वियसली बहुत लोगों तक पहुंचेगा, बहुत लोगों तक पहुंचेगा तो आपकी रील वायरल होने के चांस बढ़ जाते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहें सबसे पहले।